हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें study I Q I A S Hindi. आ रही है सभी को आवाज? नमस्ते सभी को। रंजना सिंह जी नमस्ते। Brijesh good evening. Premchand good evening. चलिए ठीक है। अमृत उपाध्याय 007 इंस्टा पर मैप इन शॉर्ट अगर देखना हो रिवीजन तो इस पर जा सकते हैं। अमृत उपाध्याय 007 क्लासेस की इंफॉर्मेशन, लाइव जब भी आते हैं तो उसका इंफॉर्मेशन और पीडीएफ, ये सब कहाँ आता है, क्वेश्चन सॉल्व कहाँ कराया जाता है, ये होता है टेलीग्राम पर। पहली बार आपकी लाइव क्लास में आई हूँ सर, पॉलिटी के सारे रिकॉर्डेड देखती हूँ, thank you so much sir polity के लिए आपका शुक्रिया, आप देखती हैं इसको, ठीक है। गुड इवनिंग सर, सर आप दिल्ली से लाइव क्लास लेते हो, मैं कल दिल्ली आ रहा हूँ, आपसे मिल सकता हूँ सर? इंस्टा पर मैसेज कीजिएगा मुझे। पैसा ही पैसा होगा सर कलेक्टर बनने के बाद, आज इसी पर बात करने वाले हैं। अधिकारी बन के खूब पैसा कमाऊंगा, बहुत अच्छी बात है भाई, मकसद अगर पैसा कमाना ही है तो काफ़ी अच्छी बात है आपका। क्लास रोज़ होता है इस टाइम पर। अधिकारी बन के कुछ अच्छा काम कीजिएगा, खूब पैसा कमाऊंगा ये मोटिवेशन मत रखिए। मुन्ना पॉलिटी क्लास के लिए दिल से धन्यवाद, शुक्रिया। आप लोग समझ रहे हैं, पढ़ रहे हैं, ठीक है। चलिए, सबसे पहली बात व्यक्तित्व विकास से जुड़ा। व्यक्तित्व विकास, व्यक्तित्व की कोई एज सच डेफिनेशन नहीं है, परिभाषा नहीं है, लेकिन अगर लेमैन में बात करें तो व्यक्तित्व से मतलब क्या समझते हैं आप? क्या फील करते हैं, आप किन वैल्यूज को रखते हैं और उसको रिफ्लेक्ट करते हैं, आपका बिहेवियर का पैटर्न क्या है, ये सब मिलाकर आपका व्यक्तित्व का निर्माण होता है। व्यक्तित्व निर्माण में आपके बायोलॉजिकल एस्पेक्ट भी हैं, प्लस एनवायरमेंटल भी हैं। आप किस तरह की परिस्थिति में रहते हैं, किस तरह की ज्योग्राफी में रहते हैं, इन सारी चीज़ों से तय होता है कि व्यक्तित्व का निर्माण कैसा होगा, ठीक है। और इन बहुत सारे फैक्टर्स का रिफ्लेक्शन आपके द्वारा किया जाता है। आप जो फील करते हैं उसमें इन सारी परिस्थितियों का एक समावेशन दिखेगा, इंक्लूडेड रहेंगी ये, तब जाकर आपकी एक फीलिंग बनती है। आप उस दिशा में सोचते हैं, वैसा ही सोचते हैं जैसा ये सारी परिस्थितियां आपको सोचने के लिए तैयार करती हैं। फिर आप खुद से उसमें क्या इनोवेशन करते हैं, किसी भी चीज़ को सोचने का नज़रिया आपका कैसा है, जिंदगी को जीने का नज़रिया कैसा है, ठीक है, किसी दुविधा की स्थिति में, किसी संकट की स्थिति में आप कैसे रिएक्ट करते हैं, ये सारी चीज़ें आपके व्यक्तित्व का ही रिफ्लेक्शन है। ठीक, व्यक्तित्व विकास से जुड़ी हुई अगर दुविधा और संशय की बात करें, और हम किस एस्पेक्ट में बात कर रहे हैं, हम UPSC की तैयारी के एस्पेक्ट में बात कर रहे हैं। आपको ध्यान होगा कि तीन चरण होता है, प्रीलिम्स जिसको हम पीटी कह लेते हैं, मेंस और Interview. ये जो Interview है इसका नाम ही दरअसल पर्सनालिटी टेस्ट है। आपके व्यक्तित्व का ही परीक्षण किया जाता है। आपके नॉलेज का परीक्षण तो पीटी और मेंस में हो चुका है, दो अप्रोच पर नॉलेज का परीक्षण हो चुका है। प्रीलिम्स के अप्रोच में कि आप मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहते हैं, क्वेश्चंस रहते हैं। मेंस में सब्जेक्टिव तरीके का रहता है, आपसे लिखने के लिए बोला जाता है तो आप लिखते हैं। आपके ज्ञान का पूरा यहाँ परीक्षण कर लिया गया है। तो फिर सवाल है कि Interview क्यों लिया जाता है? Interview आपके ज्ञान का परीक्षण नहीं है, आपके नॉलेज का परीक्षण नहीं है। आप तो पता है कि भाई आप पास करके आए ना, इतने सारे पेपर्स देने के बाद आए। प्रीलिम्स में जीएस के सारे विषयों को मिलाकर, current affairs को मिलाकर, साइंस टेक्नोलॉजी हो, पॉलिटी हो, हिस्ट्री हो, ज्योग्राफी हो, एनवायरनमेंट इकोलॉजी हो, आर्ट एंड कल्चर हो, हिस्ट्री हो, सब कुछ मिलाकर आपसे टेस्ट ले लिया गया। फिर उनका सब्जेक्टिव टेस्ट ले लिया गया, यानी आपका एनालिटिकल अप्रोच कैसा है, विश्लेषण आप कैसा करते हैं, डायमेंशंस को सोच पाते हैं कि नहीं, आसपास क्या हो रहा है उसके बारे में आपकी समझ है कि नहीं, सरकार की पॉलिसी के बारे में आप कितना समझते हैं, आगे आने वाले विजन को आप कितना समझते हैं, देश के विभिन्न देशों की आर्थिक स्थितियों को कितना समझते हैं, उनके क्या क्या पॉलिटिकल स्टेटस है उसको कितना समझते हैं, ये सारी चीज़ें तो आपसे पूछ ली गई। इंटरव्यू क्यों किया जा रहा है? इंटरव्यू इसलिए किया जा रहा है कि आपके नॉलेज नहीं, आपकी पर्सनालिटी का टेस्ट हो। आपने कई बार सुना होगा कहते हुए, और मॉक इंटरव्यू पैनल में हम लोग भी बोलते हैं कि भाई ये ज़रूरी नहीं है कि आप अगर पांच सवालों पर इंटरव्यू पैनल को कह दें कि नहीं आता है मुझे, माफ़ कीजिएगा, तो इससे कोई नंबर नहीं कटता, मार्क्स नहीं कटते। दरअसल ये उसका टेस्ट नहीं है कि आपको आता है कि नहीं आता है। लेकिन अगर आप फॉल्स अटेम्प्ट लेते हैं, बिना जाने हुए बात करते हैं, बिना ठीक से सवाल को सुने हुए अटेम्प्ट ले लेते हैं, या फिर वेग बात कर रहे हैं, अस्पष्ट बात कर रहे हैं, घुमा फिरा कर जवाब देने की कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से जवाब दे देना है, अंदाजा लगा रहे हैं बिना अनुमति के, तो इन सारी चीजों पर आपसे क्या होता है, नंबर काटे जाते हैं। क्यों? क्योंकि आप में ऑनेस्टी का पैरामीटर है कि नहीं।
ठीक है, ये देखा जाता है। आप फॉल्स अटेम्प्ट ले रहे हैं, इसका मतलब आप ऑनेस्ट अप्रोच में नहीं, किसी तरीके से सवाल का जवाब देना चाहते हैं। तो व्यक्तित्व के अलग अलग आयामों की परीक्षण का परीक्षण होता है। तो हम बात कर रहे हैं यूपीएससी के लिहाज से, बाकी साइकोलॉजिकल लिहाज से और बाकी फिलोसफिकल लिहाज से हम बात नहीं कर रहे हैं। व्यक्तित्व विकास को परीक्षा से जोड़कर देखना है या एक विषय की तरह समझना है, इस बात की दुविधा हो सकती है। कई लोग कहते हैं कि सर पर्सनालिटी को कैसे डेवलप करें, इंटरव्यू में पर्सनालिटी कैसे एकदम ग्रूम होके आए। ठीक है, ये एक दिन की प्रक्रिया नहीं है, ये लगातार चलने वाली प्रक्रिया है। व्यक्तित्व ऐसा कोई चीज नहीं है जो स्थिर है, बल्कि जीवन भर बदलने वाली चीज है। जीवन भर उसमें बदलाव होगा, तरह तरह के अनुभवों से, तरह तरह के परिस्थितियों से, तरह तरह के वैल्यूज को अडॉप्ट करने से, वैल्यूज में चेंज आने से आपकी पर्सनालिटी में चेंज आएगा। एक ही व्यक्ति एक समय एक अलग व्यक्तित्व में रहता है, लेकिन कुछ परिस्थितियों के बाद उसके व्यक्तित्व में बदलाव आ जाता है, व्यक्तित्व में निखार आ जाता है या व्यक्तित्व में गिरावट भी आ जाती है। दोनों तरह के कंडीशन हो सकते हैं। इसका मतलब क्या है, ये डायनेमिक है, ये चेंज होने वाली चीज है, न कि स्थिर रहने वाली चीज है। जब चेंज होने वाली चीज है, इसीलिए हम कहते हैं कि पर्सनालिटी को ग्रूम कीजिए, बेहतर बनाइए, सीखिए, अच्छे अच्छे आर्टिकल्स पढ़िए, अच्छी किताबें पढ़िए, अच्छी मूवीज देखिए, अच्छे लोगों से संपर्क में रहिए। उससे क्या फायदा होता है? आपका व्यक्तित्व निखरता है, आपके व्यक्तित्व में निखार आता है। जैसे एक एग्जाम्पल लीजिए कि अगर कोई व्यक्ति महिलाओं के बारे में बहुत निगेटिव सोच रखता है, जैसे सड़क पर कोई लड़की अगर गाड़ी चला रही है और थोड़ा सा अनबैलेंस हुआ या कहीं ऐसी सूझबूझ का परिचय उसने नहीं दिया, तो कई लोगों को आप देखेंगे कि वो कार देखते बोलेंगे इसीलिए हुआ है क्योंकि लड़की चला रही है। यहां तक कि इतना क्रूएल बिहेवियर है कि अगर कोई एक्सीडेंट भी हो गया तो लोग उसको इस तरह से देखते हैं कि भाई लड़की चलाएगी तो होगा ही। ये एक नेगेटिव थॉट प्रोसेस है आपका। जबकि आंकड़े निकाल कर देखिएगा तो पता चलेगा कि जितने रोड एक्सीडेंट हो रहे हैं सारी लड़कियां तो कर नहीं रही, और उस लड़की का भी अगर कोई एक्सीडेंट हुआ है रोड पर तो उसका वज, उसकी वजह वो खुद है या दूसरा कोई पुरुष है, ये भी आपको नहीं पता। फिर भी आपका माइंडसेट है कि यही हुआ है क्योंकि महिलाओं के बारे में आपकी अगर सोच है, आपकी मैं कह रहा हूं इसका मतलब आपकी नहीं है, अगर किसी की है तो। लेकिन <clears throat> मान लीजिए कि वो किसी ऐसे व्यक्ति के संपर्क में आया जिसने उसकी सोच को प्रभावित किया, या किसी ऐसी किताब के संपर्क में आया जिस किताब को पढ़कर उसकी आंखें खुल गई, या किसी भी प्रोसेस के जरिए या किसी परिस्थिति के जरिए या किसी एक क्षण के इवेंट के जरिए अगर उसकी सोच में परिवर्तन आया तो फिर उसका व्यक्तित्व कुछ और रिफ्लेक्ट करेगा। महिलाओं को लेकर संवेदनशीलता बढ़ जाएगी। धर्म को लेकर अगर बहुत ज्यादा व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी और बाकी चीजों को लेकर जो आजकल <clears throat> कई दफे माहौल बन जाता है, धर्म को लेकर एक दूसरे से परिचय नहीं है, जिसके जैसे कोई हिंदू लड़का है उसके बहुत अच्छे मुस्लिम दोस्त हैं तो वो धर्म के प्रति अलग नजरिए रखता है, ठीक है। अब कभी परिचय हुआ नहीं, परिचय की कमी के वजह से उस माहौल में आप ढले हुए हैं कि नहीं नहीं हमारा धर्म सबसे बढ़िया, दूसरा धर्म सबसे खराब है, एक एग्जाम्पल के तौर पर हम ले रहे हैं। अगर ऐसी कंडीशन है, आप किसी पर्टिकुलर धर्म के व्यक्ति से बहुत ज्यादा नफरत करते हैं, इसका उल्टा भी वैसा ही है कि भाई मुस्लिम कोई लड़का है और हिंदू दोस्त है बहुत सारे, तो उनके कल्चर से, रीति रिवाज से एक लगाव है, दोस्तों के साथ लगाव है तो वो एडजस्ट है, लेकिन दूरी बहुत ज़्यादा है, इसी बीच में बहुत सारे मैसेजेस, वीडियोस आलतू फालतू तरह के, उससे एक मन में आ गया है कि यार नफरत आ गई किसी भी वजह से। अगर नफरत है, मान लीजिए उस व्यक्ति से जिसको ए व्यक्ति है, जिसको किसी दूसरे धर्म, किसी भी धर्म के व्यक्ति से नफरत है, और वो जनरलाइज्ड है, किसी पर्टिकुलर इंसान के लिए नहीं, उस धर्म का जो भी है उससे नफरत है। अब ये कुछ अलग तरह की का व्यक्तित्व है, अलग तरह से अपने व्यक्तित्व को रिफ्लेक्ट करेगा, उसके बिहेवियर पैटर्न में कुछ अलग रिफ्लेक्ट होगा, क्योंकि उसकी थिंकिंग अलग है, सोचने का तरीका अलग है, फीलिंग्स अलग है, ठीक है, बिहेवियर का पैटर्न अलग है। ये व्यक्ति किसी एक दिन ऐसी जगह एक्सीडेंट कर बैठता है जो उसी धर्म के बहुल वाला इलाका है, उसी धर्म के लोगों का निवास वहां ज्यादा है, जिससे वो नफरत करता है। और जैसे ही एक्सीडेंट हुआ, इस व्यक्ति को बचाने के लिए उसी धर्म के लोग जो जिससे ये नफरत करता था, इन्होंने जान लगा दिया, उठा कर ले गए हॉस्पिटल, खून दिया, पैसा नहीं था तो पैसा भी लगा दिया। अब ये व्यक्ति जब यहां से निकला उसके बाद मे बी इस व्यक्ति के दिमाग में जिस धर्म से वो नफरत करता था, आज की डेट में वो उससे अपना नजरिया उसका बदल गया। अब ये जो बदलाव होगा एक परिस्थिति की वजह से, इससे इसकी पूरी पर्सनालिटी में एक अलग तरह का चेंज आ जाएगा। ठीक है, इसका मतलब ये है कि ये कोई स्थायी चीज नहीं है, ये दिन ब दिन होने वाली घटनाओं से, परिस्थितियों से, संपर्कों से, आपके सोचने के तरीके में चेंजेस आने से ये चेंज होगा। सबसे बड़ी दुविधा है कि यूपीएससी की तैयारी करने वाले स्टूडेंट व्यक्तित्व विकास की बात इंटरव्यू के दौरान करें, इंटरव्यू के समय उसके लिए ट्रेनिंग लें, या फिर ऐसे भी करते रहें। ये भी एक दुविधा है कि भाई इसकी ट्रेनिंग होती है क्या, कहाँ होती है। प्रीलिम्स और मेंस में इसकी के, इसके महत्व को अनदेखी करें या फिर वहां भी इसका कोई रोल है। अधिकतर लोग सोचते हैं कि जरूरत पड़ने पर इसे डेवलप कर लिया जाएगा। आपके आंतरिक गुण हो या आंतरिक विशेषताएं हैं, भाई अक्सर आपने सुना होगा कि व्यक्तित्व आंतरिक भी होता है और इंटरनल पर्सनालिटी बहुत अच्छी है, एक्सटर्नल पर्सनालिटी भी होती है जिसमें आपका सारा रिफ्लेक्शन है, पहनने ओढ़ने से लेकर आपके बॉडी लैंग्वेज तक वो भी रिफ्लेक्ट करता है। आंतरिक गुण और विशेषताओं की अगर सिर्फ बात करें हम, जिससे रिफ्लेक्ट होता है आपका एक्सटर्नल पर्सनालिटी, तो व्यक्तित्व बताता है कि कोई व्यक्ति किसी विशेष स्थिति में कैसे व्यवहार करता है या क्या प्रतिक्रिया देता है, क्योंकि ये आपके फीलिंग्स, आपके थॉट प्रोसेस और आपके बिहेवियर से जुड़ा हुआ है। इसी, इसी चीज का परीक्षण किया जाता है यूपीएससी के इंटरव्यू में, पर्सनालिटी टेस्ट लिया जाता है। आपको किसी ऐसे सिचुएशन में डालकर ये परखा जाता है कि क्या आप संतुलित तरीके का जवाब दे पाने की स्थिति में हैं, यानी संतुलित सोच रखते हैं कि नहीं, या आप पैनिक होते हैं या घबराते हैं, किसी चीज से डरते हैं, या कोई ऐसी चीज रिफ्लेक्ट करते हैं जो समाज के हित में ना हो, या प्रशासन में आपको भेजने से उसका नुकसान भी हो सकता है। इन सारे तरह की चीजों का टेस्ट किया जाता है, परीक्षण किया जाता है। तो व्यक्तित्व बेसिकली आपका, आपका रिफ्लेक्शन बताता है। ठीक है, आप जब भी रिफ्लेक्ट करेंगे अपने व्यक्तित्व के हिसाब से रिफ्लेक्ट कर देंगे, तो उसी से परीक्षण कर लिया जाएगा कि आप वहां ठीक हैं कि नहीं। एक तरह से व्यक्तित्व वो चीज है जो आपको आप बनाती है। ठीक है, आप क्या हैं ये आपका व्यक्तित्व तय करती है। चलिए, प्रीलिम्स टू इंटरव्यू बैच 23 अगस्त से शुरू हो रहा है।
सारे जो टीचर्स हैं उनके डेमो क्लासेस अवेलेबल हैं, उनके डेमो क्लासेस आप देख सकते हैं एडमिशन लेने के पहले। जो भी फैकल्टीज हैं हमारे, उनके डेमो क्लासेस एक एक करके हम लोग डाल रहे हैं। तो प्रीलिम्स टू इंटरव्यू डेमो करके डालेंगे तो उसमें आ जाएगा। अमृत लाइव कोड यूज करना है उनतीस हजार नौ सौ निन्यानवे में। हिंदी, इंग्लिश और इंग्लिश तीनों ही भाषाओं में आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं P to I batch में। ठीक है, तेईस अगस्त से शाम छह बजे। फीचर्स की बात करेंगे तो प्रीलिम्स में जो लोग पास हो जाएंगे उनको दिल्ली बुलाया जाएगा, मेंस रेसिडेंशियल प्रोग्राम यानी आवासीय कार्यक्रम में शिफ्ट कर दिया जाएगा। चार महीने वो यहीं रहेंगे और यहीं रहकर तैयारी करेंगे। दूसरी बात, एक एक व्यक्ति के साथ एक एक मेंटोर का अटैचमेंट होगा, यानी one to one mentorship programme है, साथ ही ग्रुप मेंटोरशिप प्रोग्राम है। इसके साथ टेस्ट सीरीज, प्रीलिम्स हो, मेंस हो, ये सब फ्री है। सक्सेस इन प्रीलिम्स एक क्रैश कोर्स है, वो भी फ्री है। मेंस के लिए success in mains crash course है, वो भी फ्री है। इवेल्युएशन आपको हर दिन फैकल्टी एक क्वेश्चन देंगे, उसका आंसर आपको लिखना होगा, और ये सारी प्रक्रिया के तहत एक तेरह महीने के आसपास का पूरा डिजाइंड है शेड्यूल, उससे आप काम कर सकते हैं। ठीक है, क्या है व्यक्तित्व का विकास? भाई अपनी कमियों को, और लेमन में हम बात कर रहे हैं, हम इसके फिलोसफिकल एंगल पर नहीं जा रहे हैं या फिर इस पर जो डिबेट्स हैं उस पर नहीं जा रहे हैं, एक सामान्य बात कर रहे हैं। अपनी अच्छाई को, अपनी बुराई को या अपने गुण और अवगुण को पहचानना व्यक्तित्व का के विकास का एक महत्वपूर्ण आयाम है। आप अपने पर्सनालिटी को तब तक डेवलप नहीं कर पाइएगा जब तक कि आपको अपनी कमियों के बारे में पता ना हो। वो कमी कोई और बताए, किसी के संपर्क में आके आपको समझ में आए कि आप किस तरह के व्यक्तित्व रिलेटेड गलतियां करते हैं। आपके गुणों की भी पहचान अगर आपको है तो आप उसको और निखारने की कोशिश करते हैं, उसको सही दिशा में ले जाने की कोशिश करते हैं। आपकी कमियों को उजागर करने वाला अच्छा दोस्त है, अच्छा मेंटोर है, अच्छा शिक्षक है, तो फिर वो सही दिशा दिखाने का काम करेगा, आपके व्यक्तित्व को निखारने का काम करेगा। अच्छाई या गुणों को और निखारना, ये हमेशा से व्यक्तित्व विकास की एक मजबूत स्थिति होती है। मतलब अगर व्यक्तित्व का विकास करना हो सही दिशा में तो अपने गुणों को और आपको निखारना पड़ेगा। ठीक है, वो गुणों को निखारने के लिए ही हम रेगुलर बेसिस पर अच्छा साहित्य पढ़ने की कोशिश करते हैं, अच्छे लोगों से बातचीत करते हैं, अच्छे लोगों को सुनते हैं। इससे हमें वो सही दिशा मिलती है जिससे हम अपने व्यक्तित्व का निखार कर सकें और अपने अवगुणों को, अपने कमियों को पहचान कर उनको दूर करने की कोशिश जब करते हैं तब जाकर हमारा व्यक्तित्व रिफाइंड होते जाता है, धीरे धीरे समय के साथ साथ मैच्योर होते जाता है।
सोचने समझने की क्षमता को हम डेवलप करते जाते हैं, एनालिटिकल वे में चीज़ों को सोच रहे हैं, डिसीजन ले रहे हैं बहुत स्थिर दिमाग से, किसी भी छोटे मोटे घटना से इतने व्यथित नहीं हो जा रहे हैं कि सुसाइड करने का मन करने लग रहा है। कल हमारे एक मेरे परिचित व्यक्ति ने, उनके साथ साइबर फ्रॉड हो गया। अब उन्होंने मुझे मैसेज किया पर्सनली, स्टूडेंट ही हैं, तो उन्होंने मैसेज किया कि सर ऐसी ऐसी बात है और एक बड़ा लॉस हो गया है, मैंने एक गलती कर दी है। साइबर फ्रॉड में तो गलती भी होती है ना, इधर से उधर से कुछ डिमांड हुआ, इधर से मान लीजिए ओटीपी दे दिया, तो ऐसे में पूरा अकाउंट खाली हो गया। और अकाउंट विद्यार्थी के जीवन में ऐसा है जिसके बूते ही अगले छः महीने चलने हैं, इतना अमाउंट खाली हो गया। अब उनके मैसेज में एक लाइन बहुत ही डिस्टर्बिंग था, वो था कि मैं बहुत डिप्रेशन में हूँ और कभी-कभी मन करता है सुसाइड कर लूँ। तो मैंने उनको कॉल लगाया जल्दी से कि भाई अगर इतने ही पैसे से पूरे जीवन का वैल्यू है, इतना ही वैल्यू है पूरे जीवन का कि एक बार ऐसा हुआ और आपने तुरंत सोच लिया, तो किसी ऐसी परिस्थिति में आप कितने स्थिर हैं। आप किसी नकारात्मक परिस्थिति में फंस गए हैं तो उससे निकलने के रास्ते सोच रहे हैं या नहीं। निकलने के पचास तरह के रास्ते हो सकते हैं। अगर आप वो सोच रहे हैं, स्थिर दिमाग से सोच रहे हैं, पहले अपने आप को स्थिर कर रहे हैं, ठीक है, तो आप एक मजबूत व्यक्तित्व हैं। आप घबरा जा रहे हैं, नेगेटिव थॉट्स आ रहे हैं, आप इतनी घबराहट में, इतने पैनिक में कोई कदम उठा ले रहे हैं, तो इसका मतलब आपके व्यक्तित्व में ही कहीं समस्या थी। तो इन कमियों को दूर करना होगा। ठीक, यहां समझने वाली बात यह भी है कि व्यक्तित्व के विकास की प्रक्रिया एक या दो महीने की नहीं है, बल्कि ये जीवन भर सतत रूप से चलने वाली प्रक्रिया है। ठीक है, चलिए, मानसिक सतर्कता। यूपीएससी क्या करता है, व्यक्तित्व को कैसे तलाश तलाशता है, मतलब परीक्षण कैसे करता है आपकी। पहले तो देखता है कि भाई मानसिक रूप से आप कितने सतर्क हैं, अच्छे लिसनर हैं कि नहीं, अच्छा सुनते हैं कि नहीं, क्वेश्चन को ठीक से पढ़ते हैं कि नहीं, पढ़कर सही डिमांड को पकड़ते हैं कि नहीं, मानसिक रूप से अलर्ट हैं कि नहीं। ये क्या सिर्फ इंटरव्यू में होता है? नहीं, ये पीटी में भी होता है, मेंस में भी होता है और इंटरव्यू में भी होता है। ठीक है, तो मानसिक रूप से आप कितने अलर्ट हैं, एक तो यही डिमांड है आपके व्यक्तित्व विकास की। जैसे ही आपने सवाल पढ़ा, आप इतने घबराहट में थे, इतनी तेजी में थे, जैसे इंसान बिना सोचे समझे कुछ भी बोल दे। जैसे ही किसी ने कहा, मान लीजिए, फर्ज कीजिए कि भाई एक अधिकारी है, ठीक है, उसके अंडर में कई सारे बॉडीगार्ड्स हैं या फिर जवान हैं, उसको किसी निकले हुए हैं पेट्रोलिंग पर, किसी व्यक्ति को देखा गया, सस्पेक्टेड था, शूट ऑन साइट का ऑर्डर है, देखते ही गोली मारिए। मान लीजिए कि ये अधिकारी जो है इसने पहचान लिया कि ये तो अपना ही आदमी है, अपना ही इंफॉर्मर है। इसने तुरंत अपने जवानों से कहा कि इसको गोली मारना, गोली चल चुकी है। वो कहने वाला था कि इसको गोली नहीं मारना है, तो जो गोली चला दिया उसमें धैर्य की भारी कमी है। कमांड को लेना भी, ठीक से सुनना, सतर्क रहना, ठीक से समझना, यह भी आपके व्यक्तित्व का एक हिस्सा हो सकता है। किसी प्रश्न या बात को पूरे ध्यान से सुनना, उसे पूरी तरह से समझना और उसके बाद सभी पहलुओं को शामिल करते हुए अपने जवाब को देना या अपनी बात रखना, ये आपके यूपीएससी आपसे उम्मीद करता है, वो पीटी हो, मेंस हो या फिर इंटरव्यू हो। ये आपके प्रारंभिक परीक्षा में, मेंस में और इंटरव्यू में पास करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। दूसरा, विश्लेषणात्मक और आलोचनात्मक सोचने की क्षमता। विश्लेषण किसी चीज का करना, एनालिटिकल अप्रोच। मेंस में हम क्या करते हैं, एनालिटिकल अप्रोच ही निखारते हैं। दूसरा, आलोचनात्मक। आलोचनात्मक का मतलब ये नहीं है कि आलोचना करना, आलोचना में दोनों चीजें शामिल हैं भाई। सकारात्मक पक्ष क्या है या पक्ष और विपक्ष क्या है, पक्ष में क्या बातें हैं और विपक्ष में क्या बातें हैं, अच्छाइयां क्या हैं, कमियां क्या हैं। मेंस के लिए जो ऑडिटोरियल प्रोग्राम चल रहा है उसमें आप सुनते होंगे आगे की राह, क्या इससे हो सकता है अच्छा, इसके विपक्ष में क्या तर्क दिए जा रहे हैं। इसी तरीके से हम लोग करते हैं ना, वो आलोचनात्मक तरीका है कि उसका पक्ष और विपक्ष दोनों जाने, उसके समर्थन में क्या तर्क दिए जा रहे हैं। अगर सिर्फ इतना ही जानिएगा तो ये आलोचनात्मक तरीका नहीं है, तो फिर तो आप सिर्फ इन फेवर ऑफ देख रहे हैं। फेवर के अलावा उसमें निगेटिव क्या है, उसकी आलोचना में ये आधार कौन-कौन से हैं जिसके बेसिस पे कहा जा रहा है कि भाई, जैसे मान लीजिए संविधान संशोधन विधेयक, संविधान संशोधन विधेयक में हमने आज ही पढ़ा कि ज्वाइंट सिटिंग नहीं होता, ठीक, तो हो गया भाई ज्वाइंट सिटिंग नहीं होता। राज्यों की कोई भूमिका नहीं है, राज्यों की भूमिका सिर्फ तब है जब फेडरल स्ट्रक्चर से जुड़ा हुआ मामला हो।
यानी संसद से ही पास कराया जा सकता है, राज्य के विधानमंडल में संविधान संशोधन नहीं ले आया जा सकता है। तो ये भी एक पॉइंट है, ये पढ़ने के दौरान हम पढ़ रहे हैं। लेकिन जब अगर इसके क्रिटिक्स पर जाएंगे, इसकी अगर नेगेटिव पॉइंट्स पर जाएंगे, इसकी आलोचना करेंगे, तो हम एक तरफ तो देखेंगे कि भाई ज्वाइंट सेशन क्यों नहीं रखा गया, इसके पक्ष में क्या तर्क है। तीन सौ अड़सठ में अगर ज्वाइंट सेशन रहता, सरकार इतनी ताकतवर हो जाती कि किसी भी अमेंडमेंट को पास करा लेती, क्योंकि ज्वाइंट सेशन में साधारण बहुमत से पास कराना है। लेकिन यही इसकी कमी भी है। ये पक्ष में है, विपक्ष में सारे आलोचक कहते हैं भाई ज्वाइंट सेशन का की व्यवस्था नहीं रखी गई, इसलिए होना चाहिए ज्वाइंट सेशन की व्यवस्था। गतिरोध की स्थिति में ज्वाइंट सेशन की व्यवस्था नहीं। तो भाई कमी क्या है और मजबूती क्या है, पक्ष क्या है, विपक्ष क्या है, ये वाली समझ यूपीएससी डिमांड करता है। किसी मुद्दे या विषय पर पक्षपाती होने से आपको आपका व्यक्तित्व बचाता है। आप किसी भी मुद्दे पर झुके हुए नहीं रहेंगे, मतलब किसी पूर्वाग्रह से ग्रस्त नहीं रहेंगे। ठीक वैसे ही जैसे पहले ही से आपने तय कर रखा है कि अगर गाड़ी का एक्सीडेंट हुआ हुआ है तो जरूर कोई लड़की चला रही होगी, इसका मतलब आप पूर्वाग्रह से ग्रस्त हैं। लेकिन यूपीएससी की डिमांड जिस व्यक्तित्व का है या फिर जीवन में जिस व्यक्तित्व का डिमांड है, जीवन में आपको जिस व्यक्तित्व के बूते कामयाबी मिलेगी, वो डिमांड करता है कि आप बैलेंस सोच रखें, पक्षपाती ना हो, पहले से पूर्वाग्रह से ग्रस्त ना हो। तो निर्णय में इससे क्या होगा, इससे निर्णय में संतुलन आता है। जब पक्षपाती नहीं होंगे तभी डिसीजन ले पाएंगे, एक पक्ष को सुनकर फैसला नहीं करेंगे। किसी ने आके आपसे कहा कि भाई फला आदमी तुम्हारे बारे में ये ये बोल रहा था, आपने उससे अपना संबंध तोड़ लिया। किससे? बोलने वाले से नहीं, जिसने बोला है, जिसके बारे में सूचना मिली है कि फला व्यक्ति तो बोल रहा था कि यार वो तो बड़ा <clears throat> नेगेटिव आदमी है, उससे दूर रहने की जरूरत है। आपने सुना और आप उससे दूर हो गए। समझदार आदमी क्या करेगा, इस व्यक्ति के बात सुन लेगा और इस व्यक्ति से बात कर लेगा कि भाई मैंने सुना कि ऐसी ऐसी बात है, कोई नाराजगी है तो बताओ, अगर मुझे लग रहा है कहीं मुझसे कोई गलती हुई हो तो बता दो। जब बात होगी पता चलेगा कि भाई मैंने तो ऐसा कुछ कहा ही नहीं। अब कोई एक पक्ष सुन के अगर अपने रिश्ते खराब कर ले, संबंध तोड़ दे, तो इसका मतलब उसके व्यक्तित्व में कमी है। दोनों पक्षों को सुनना जरूरी है, ठीक है। जैसे एक एग्जाम्पल आया सांप्रदायिकता, र्यूमर्स। र्यूमर्स एक बड़ा रोल निभाते हैं सांप्रदायिक तरीके के माहौल में, क्योंकि आपने दोनों पक्षों को सुनने की जहमत नहीं उठाई। तो किसी भी मुद्दे पर, विषय पर अगर आप पक्षपाती होंगे तो आपका निर्णय उससे प्रभावित होगा और आपका निर्णय निश्चित तौर पर गलत होगा। जबकि अगर आप पक्षपाती नहीं हैं तो आपका निर्णय सटीक होगा, क्योंकि आपने दोनों पक्षों पर विचार किया है।
आप प्रशासन में भी जाएंगे ना तो आपसे ये उम्मीद की जाएगी कि आप दोनों पक्षों को सुनें, या जितने भी पक्ष हैं उनको पहले समझ लें, सुन लें, उसके बाद निर्णय लें। ठीक, तो 360 डिग्री मूल्यांकन करने में आपका व्यक्तित्व मदद करता है। और 360 डिग्री मूल्यांकन मतलब समग्रता में चीजों को देखना, वो आपका 360 डिग्री मूल्यांकन है। आपको अपनी राय स्पष्ट रूप से व्यक्त करने में भी विश्लेषणात्मक और आलोचनात्मक सोच की क्षमता जो है वो मदद करती है। ठीक है, विचारों में स्पष्टता और तार्किकता, ये भी एक पक्ष है जो आपके पर्सनालिटी से जुड़ा हुआ है। पर्सनालिटी डेवलप्ड रहेगी, पर्सनालिटी को आपने निखारा है, ग्रूम किया है, तो आपके विचार बहुत स्पष्ट रहेंगे। सोचने के जो पैटर्न है वो बहुत क्लियर थॉट्स रहेंगे, आप दुविधा में नहीं आएंगे, डिसीजन लेना बहुत आसान हो जाएगा। आपको हमेशा ये दुविधा नहीं होगी कि ये करें या वो करें। क्यों? क्योंकि आपकी पर्सनालिटी धीरे धीरे आपने वैसी ग्रूम कर ली है, आपने अपने निर्णयों में आत्मविश्वास भर लिया है। विचारों में स्पष्टता आएगी, तार्किकता का आप सहारा लेंगे, क्योंकि आपके व्यक्तित्व में जब निखार आए तो बेसिकली उसका एक बड़ा रीजन क्या है, आप तार्किक तरीके से सोच रहे हैं, आलोचनात्मक तरीके से आप सोच रहे हैं, पक्ष और विपक्ष को देखते हुए चल रहे हैं, पूर्वाग्रह से ग्रस्त नहीं है। इसका मतलब ही है कि आपकी तार्किकता बढ़ रही है। UPSC की डिमांड है कि आपके विचार स्पष्ट हों और तार्किक हों। जैसे कई बार आपने देखा होगा मॉक इंटरव्यूज में कि कोई पूछ देता है कि भाई आपने ये हाथ में धग्गी क्यों पहनी है, क्या आप अंधविश्वासी हैं? अगर ऐसा कोई सवाल आ जाता है तो दो उत्तर हो सकता है ना। पहला व्यक्ति तो घबरा जाए कि गलती हो गई, नहीं पहन के आना चाहिए था, या वो बोले कि भाई <clears throat> वो मतलब गए थे मंदिर तो पहन लिए थे, माँ ने कहा था, बहुत डरते बचते हुए। या एक व्यक्ति बहुत सीधे सीधे कह सकता है कि मैं जिस धर्म से बिलोंग करता हूं मेरी आस्था इससे जुड़ी हुई है, यह आस्था का विषय है, मैंने पहन रखा है, तो समस्या क्या है? अपनी बात को उसकी उसका कोई तर्क है तो तर्क भी प्रस्तुत कर सकता है। जैसे रिंग, तो तर्क में यह भी हो सकता है कि भाई मेरा शौक है। इसका मतलब ये नहीं कि आप पहन कर जाइएगा, मैं जनरली ये बात कर रहा हूं कि अपने किसी भी चीज को लेकर, किसी भी बात को लेकर जब आपसे सवाल पूछा जाए, उसके पीछे का तर्क आपके पास है, तो फिर आप कमजोर नहीं पड़ते हैं। आपके व्यक्तित्व परीक्षण में वो आपके निगेटिव में नहीं जाता है। आप डरते हैं, कंफ्यूज होते हैं, आपको लगता है कि ये नहीं करना चाहिए था, आप उसके पक्ष में तार्किक तरीके से स्पष्ट विचार नहीं रख पाते हैं, तो आपको नुकसान होता है।
तो विचारों में स्पष्टता और तार्किकता का संबंध आपके विचार और अभिव्यक्ति में स्पष्टता से है। जब आपके विचार स्पष्ट होंगे, और ये भी फिर बताइए कि क्या इंटरव्यू के लेवल पर है सिर्फ? नहीं, मेंस के लेवल पर भी है। मेंस के लेवल पर आपसे क्या उम्मीद की जा रही है? थॉट प्रोसेस आपका शार्प होना चाहिए अपने व्यक्तित्व में। जो मैंने बार बार कहता हूं, जैसा आप सोचेंगे, जितना स्पष्ट सोचेंगे, जितना थॉट प्रोसेस क्लियर होगा, उतना ही अच्छा बोलेंगे और उतना ही अच्छा लिखेंगे। मतलब मेंस का आंसर राइटिंग बेसिकली आपके सोचने की क्षमता से जुड़ा हुआ है। आपने अगर इस बात की प्रैक्टिस, और ये जन्मजात नहीं है, ये आपने ग्रूम किया है, धीरे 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 प्रैक्टिस की है इसकी। आपके विचार स्पष्ट हैं, आपके पास तर्क है, आप आंसर लिखेंगे तो कहीं भी आपकी पर्सनालिटी की दुविधा वहां भी रिफ्लेक्ट करेगी और आपके पर्सनालिटी का शार्पनेस भी वहां रिफ्लेक्ट करेगा। तो मेंस में विचार स्पष्ट हों तो अच्छा लिखेंगे, ठीक है, सीधी सीधी बात लिखेंगे, जो पूछा जा रहा है डायरेक्ट उसका जवाब देंगे। कई लोगों को आप देखते होंगे ना, पूछा जा रहा है ए, जवाब देते हैं ई, ई को घुमा कर ले आते हैं ऐसे ए में, तो वो अस्पष्ट जवाब है। लेकिन कट टू कट जिसने पूछा, आपसे जो पूछा गया, जैसे मान लीजिए आपसे आपका दोस्त पूछता है कि भाई कल क्यों नहीं आए, ठीक है, तो एक तो बात हो सकती है कि कल मैं किसी काम में फंस गया था इसलिए नहीं आया। दूसरी बात हो सकती है एक पूरी कहानी गढ़ना, पूछा गया क्यों नहीं आए, इतना बता दीजिए काम में फंस गए थे नहीं आए, बात खत्म हो गई। अब आपने कहा कि अरे वो मैं निकला तो फिर ऑटो लिया तो ऑटो वाला से थोड़ा ऐसा हो गया, फिर ऐसा हुआ, फिर वह हुआ, फिर ये हुआ, कहानी डिरेल होते जा रही है और लास्ट में पता चला कि इस प्रश्न का जवाब ही नहीं आया कि क्यों नहीं आया। तो ये स्पष्ट विचार, सीधा सीधा सोचना, टू द पॉइंट स्किल, ये डेवलप करना आपके पर्सनालिटी का पार्ट है। दूसरा, तर्कों में एक रूपता ले आएगा तो कॉन्ट्राडिक्शंस नहीं होंगे। कॉन्ट्राडिक्शंस का मतलब क्या है? विरोधाभास। आपके व्यक्तित्व से कई बार विरोधाभास झलकता है, ठीक है। कैसा विरोधाभास हो सकता है? विरोधाभास इस तरीके का, एक तरफ आप कह रहे हैं कि एक्सीडेंट हुआ तो कोई लड़की ही की होगी, ठीक है, या अगर कोई लड़की ऐसा दिमाग में बैठा ले कि हंगामा हो रहा है, लड़ाई हो रही है, पक्का कोई लड़का ही होगा, जरूरी नहीं है भाई, लड़की भी हो सकती है।
एक तरफ तो आपने ये पूर्वाग्रह पाल रखा है कि एक्सीडेंट हुआ तो लड़की ही होगी, दूसरी तरफ किसी ने कहा आपके घर की महिलाओं के बारे में, आप भड़क उठे। यही स्टेटमेंट हो सकता है कोई आपके घर की महिलाओं के बारे में बोले कि भाई वो तो इसलिए गाड़ी खराब चलाती हैं क्योंकि लड़कियां तो होती हैं ऐसे, आप भड़क जाए। इन दोनों में कॉन्ट्रडिक्शन है, एक तरफ आप कुछ और कह रहे हैं, दूसरे तरफ आपका तर्क इसको मानने को तैयार नहीं है। तो किसी ना किसी में तो करेक्शन की जरूरत आपको पड़ेगी। वो करेक्शन कैसे होगा? परिस्थितिजन्य नहीं होगा कि मेरे घर की बात होगी तो हम दूसरा सोचेंगे और दूसरे की बात होगी तो हम दूसरे तरीके से सोचेंगे। कैसे होगा? अपने व्यक्तित्व में सुधार करके, अपने थॉट प्रोसेस में सुधार करके होगा कि भाई दोनों ही परिस्थिति में यही सही है। ठीक, तो स्पष्ट और तार्किक होने से आपका मनोबल बढ़ता है, चाहे फिर आप परीक्षा के किसी भी चरण में हो, जब आप स्पष्ट और तार्किक रहेंगे तो आपका मनोबल इससे बढ़ेगा। ठीक है, अब <clears throat> UPSC के लिहाज से ही हम बात कर रहे हैं, ये सारे उदाहरण हम लोग सिर्फ इसलिए दे रहे हैं UPSC आपसे क्या डिमांड करती है, ध्यान रखिए। इस क्लास में हमारा पूरा फोकस क्या है, UPSC. जब आप तार्किक होंगे, जब आप विश्लेषणात्मक क्षमता रखते होंगे, डायमेंशंस पर सोचते होंगे, जब आप आलोचनात्मक दृष्टिकोण रखते होंगे, यानी पक्ष और विपक्ष दोनों को सोचते होंगे, ठीक है। क्रिटिक का मतलब सिर्फ ये नहीं, क्रिटिकल एनालिसिस का मतलब ये नहीं है कि सिर्फ विपक्ष में बात करें, निगेटिव बात करें, उसके सकारात्मक पक्षों को भी सोचते होंगे और नकारात्मक को भी। तो फिर फाइनल क्या होगा, आप किसी चीज को रटेंगे नहीं, क्योंकि वहां भी आप अपनी तार्किकता लगाएंगे। अदरवाइज आपका दिमाग अगर डायमेंशंस को सोचने के लिए कैपेबल नहीं है, आपने अपने अंदर विश्लेषणात्मक क्षमता, एनालिटिकल अप्रोच को डेवलप नहीं किया है, आपने अपने अंदर क्रिटिकल एनालिसिस करने की क्षमता को डेवलप नहीं किया है, तो आप किताब में लिखी हुई बातों को रटने की शुरुआत कर देंगे। और अगर आप दूसरे मेथड से चल रहे हैं, तार्किक सोच अच्छी है, स्पष्ट है, आलोचनात्मक क्षमता है, विश्लेषणात्मक क्षमता है, तो आप उसके डायमेंशंस को सोचेंगे, उससे आपको कॉन्सेप्ट की समझ बनेगी, रटेंगे नहीं। तो रटने की बजाय आप अपनी राय बनाएंगे, स्वतंत्र सोच रखेंगे, और जब भी ऐसी कोई परिस्थिति आ जाए जो ओपिनियन बेस्ड हो, उसमें आप एक स्ट्रांग ओपिनियन प्रेजेंट कर सकेंगे। अदरवाइज कोई इंटरव्यू में पास नहीं होगा। आपसे ऐसे ऐसे सवाल पूछ दिए जाएंगे जिस पर आपकी राय पूछी गई है। अब आप सोच रहे हैं कि मैं सरकार के पक्ष में बोलूं या विपक्ष में, मैं धर्म के पक्ष में बोलूं या विपक्ष में। राम मंदिर का मुद्दा पूछ लिया गया मान लीजिए, आपको क्या लगता है मंदिर बनाने का कदम उचित है या नहीं? आपको एक बैलेंस अप्रोच वहां शो करना है, रिफ्लेक्ट करना है।
तो आपकी विश्लेषणात्मक क्षमता, आलोचनात्मक क्षमता इसके लिए आपको मदद करेगी। आप रट के नहीं जा सकते ना कि ये सारी चीजें, आप समझ के जा सकते हैं, समझ के जाएंगे तो और डायमेंशंस खोल देंगे, रट के गए तो याद करेंगे कि क्या पढ़े थे, याद ही नहीं आएगा। ठीक है, फिर समय के साथ तनाव प्रबंधन में भी आपका व्यक्तित्व का विकास सहायक है। स्ट्रेस मैनेजमेंट कैसे करता है, वो भी तो आपका व्यक्तित्व ही है। मैंने कहा ना कि भाई थोड़ी सी खुशी मिली, आप उछल गए, मतलब थोड़ी सी सफलता मिली जीवन में। अब उस थोड़ी सी सफलता में पहले तो आपका बॉडी लैंग्वेज चेंज हो गया, बात करने का तरीका चेंज हो गया, दोस्तों के साथ आपका बिहेवियर चेंज हो गया। थोड़ी सी सफलता मतलब ये नहीं है कि प्राइवेट जॉब मिली तो आईएएस बन गए, थोड़ी सी सफलता है, आप आईएएस बन गए हैं। सबसे पहले आपने क्या किया, मेरे पास समय नहीं है, समय की कमी हो गई। आप किसी एक रेंज क्लास के लोगों से मिलना शुरू कर रहे हैं, आपका क्लास आपको लग रहा है आप ऊंचा हो गया, मेरे पुराने दोस्तों से बात करने की जरूरत नहीं है, ये आपके पास समय नहीं है। इस थोड़ी सी सफलता ने आप में एक अहंकार की स्थिति ले आ दी, गुरूर की स्थिति ले आ दी, आप डिरेल हो गए हैं बेसिकली। ये आपके व्यक्तित्व का सबसे कमजोर पक्ष था। आपने उन लोगों को याद करना जरूरी नहीं समझा या उन लोगों के महत्व को जरूरी नहीं समझा कि आपके आईएएस बनने में सिर्फ आप नहीं हैं, आपके आईएएस बनने में आप परफॉर्मेंस दे रहे थे, सबसे आगे थे, प्ले कर रहे थे, लेकिन इसके पीछे बहुत सारे लोगों की मेहनत और सेक्रीफाइस इसमें शामिल है, तब जाकर आप एक छोटी सी कामयाबी हासिल कर पाए। और जीवन में कामयाबी का मतलब आईएएस बनकर तो कामयाबी नहीं, जीवन में कामयाबी तो इस बात से तय होगा कि भाई आप कितने अच्छे व्यक्ति बने। तो उस कामयाबी तक पहुंचने के का रास्ता तो और लंबा है, वो आपके पूरे जीवन भर की सोच का एक क्रक्स है, निचोड़ है। ठीक है, इस छोटी सी सफलता पर आप इतरा गए। दूसरी तरफ छोटे से मुश्किल के हालात में पड़े, बिखर गए, जान देने पर उतारू हो गए, एग्जाम में नहीं हुआ, इंटरव्यू दिए थे, नहीं हुआ, फाइनली दो बार से नहीं हो रहा है, आप टूट चुके हैं, इतने टूट गए हैं कि मतलब अब ना किसी से मिल रहे हैं, जुल रहे हैं, एकांतवास में चले गए हैं, डिप्रेशन की स्थिति में आ गए हैं, आप बेसिकली बिखर रहे हैं। ये आपके व्यक्तित्व की कमी है।
आपके भीतर ऐसा मजबूत व्यक्तित्व रहे कि आप किसी विकट परिस्थिति में उसका सामना मजबूती के साथ पहाड़ की तरह खड़े होकर कर पाए। यही व्यक्तित्व बनाना है। सामाजिक आर्थिक समस्याओं के प्रति सजग रहना, यह भी यूपीएससी आपसे डिमांड करता है। ये तो आपके सिलेबस का ही पार्ट है। समस्याएं आपके इर्द गिर्द क्या हैं, उनके प्रति आपकी संवेदनशीलता होनी चाहिए। कल को आप अधिकारी बनेंगे, अभी एक व्यक्ति जो बोल रहे थे कि सर मैं जब आईएएस बनूंगा तो भ्रष्टाचार करके खूब पैसा कमाऊंगा, भर लूंगा पैसा। अगर इतनी संवेदनहीनता आज ही से है सोसाइटी के प्रति, तो आगे क्या होगा? आप तो तैयारी करके ही जा रहे हैं ना। आप यकीन मानिए, अगर वो एस्पिरेंट ही थे और कभी इंटरव्यू पैनल के सामने पड़ जाएंगे ना, इंटरव्यू पैनल सिर्फ इस बात से आपका इंटेंशन पकड़ लेती है कि आपने सर्विस का प्रेफरेंस क्या भरा है। अगर आपके सर्विस के प्रेफरेंस में रिफ्लेक्ट हो जाएगा कि आप पैसा कमाने वाला पद, सो कॉल्ड पैसा कमाने वाला पद हासिल करना चाहते हैं, आपकी पर्सनालिटी का टेस्ट वहीं हो जाएगा कि आपका मकसद क्या है। ठीक है, तो सामाजिक आर्थिक समस्याओं के प्रति सजग रहना और संवेदनशील रहना। आपसे जब पूछा जाता है आपको किसी जिला का डीएम बना दिया, आप बन गए और वहां बाढ़ की समस्या है तो आप क्या करेंगे, और आप बहुत मैकेनिकल जवाब दे रहे हैं, उसमें संवेदनशीलता नहीं दिख रही है, तो फिर दिक्कत है। आप अगर अच्छे व्यक्ति हैं, अगर अच्छी सोच रखते हैं, एनालिसिस करना जानते हैं, आलोचनात्मक सोच रखते हैं, विश्लेषण करना जानते हैं परिस्थितियों की, तो आप उसके कारणों को देखते हुए उन समस्याओं को समझेंगे जो वो लोग झेल रहे हैं जो हर साल बाढ़ से पीड़ित हैं, और फिर रास्ता निकालना आसान हो जाएगा, क्योंकि वो रास्ता बहुत प्रैक्टिकल होगा, मैकेनिकल नहीं होगा, कागज का रास्ता नहीं होगा और उसकी रिक्वायरमेंट नहीं है। तो <clears throat> सामाजिक आर्थिक समस्याओं के प्रति सजग रहना, ये भी यूपीएससी आपसे उम्मीद करता है। बौद्धिक और नैतिक क्षमता का विकास, ये भी उम्मीद है। आपका आत्मविश्वास कमजोर नहीं पड़ना चाहिए। अगर आप ही आत्मविश्वास खो देंगे, आपको अधिकारी बना दिया जाए, आप आत्मविश्वास खोने वाले व्यक्ति हैं, तो आप दूसरों को क्या संभालेंगे, दूसरों की समस्या का समाधान कैसे करेंगे?
कोविड फैल गया, सोचिए उन अधिकारियों के बारे में जिन्होंने कोविड का पूरा मैनेजमेंट किया। आप चार केस देखकर घबरा गए, आपने चार व्हाट्सएप पर ऐसे चीजें पढ़ी, आपको एंजाइटी होने लगी, आप न्यूज नहीं खोल रहे हैं, ठीक है, क्यों? न्यूज चैनल खोल के देख के, लाशों को देखकर आपका मन घबरा रहा है, आपको एंजाइटी हो रही है। उन अधिकारियों, उन डॉक्टर्स का सोचिए जो इस पूरे मैनेजमेंट का पार्ट हैं, उन पुलिस वालों का सोचिए, जब आप घर में बैठे हुए हैं वो उसी रिस्क के बीच में पूरे जिले में और शहर में घूम घूम के व्यवस्था बना रहे हैं, आपको गैस पहुंचा रहे हैं, आपकी दवाइयां पहुंचवा रहे हैं। कई जिलों में तो ये हुआ कि पुलिस वालों ने घर घर में सब्जी टमाटर भेजा है। ये कहां से आ रहा है? ये उन अधिकारियों और उस पूरे सिस्टम में शामिल लोगों का मजबूत मनोबल है ना। वो घबरा नहीं रहे हैं, एक मजबूत व्यक्तित्व वाला आदमी उसको लीड कर रहा है, वो अपनी टीम में ऊर्जा भर रहा है और रास्ता निकाल रहा है, ना कि घबरा कर बैठ गया है, पैनिक हो गया है, ना कि घबरा कर बचा हुआ है कि भाई मुझे किसी तरीके से बच जाना है, बाकी लोग भाड़ में जाए। तो संवेदनशीलता भी एक बड़ा इशू है और आत्मविश्वास भी एक बड़ा इशू है। अगर आप ही आत्मविश्वास खो देंगे तो फिर जिला तो नहीं संभलेगा, और जिला तो शुरुआती दौर में है आईएएस बनने के बाद, बाद में तो आपको बड़े-बड़े काम करने हैं, ठीक है। दूसरा, आपका एटिट जो लर्निंग बिहेवियर है वो बहुत मजबूत होना चाहिए। आप में हमेशा सीखने की क्षमता होनी चाहिए, चाहत होनी चाहिए, जिज्ञासा होनी चाहिए। तभी तो आपसे यूपीएससी सवाल पूछता है कि हाल ही में चर्चा में रहा ये स्थान या हाल ही में चर्चा में रही ये बात, ये किसके बारे में है। आपकी उसी जिज्ञासा वाली चीज का एक्सटेंशन है, सीखने की चाहत। तो आप सीख रहे हैं। कंप्यूटर देखकर आप ये नहीं सोच रहे हैं कंप्यूटर कौन सीखेगा। आपको मन करता है ये भी स्पोर्ट्स सीख लें, आपको मन करता है स्विमिंग भी सीख लें, आपको मन करता है गाड़ी चलाना भी सीख लें। ये आपके लर्निंग पैटर्न को बताता है, सीखने की इच्छा को बताता है, चाहत को बताता है, और ये बहुत जरूरी चीज है। इसी तरीके से अवेयर रहना, आसपास क्या हो रहा है, वो आपकी जानकारी इकट्ठा करने की इच्छा को बता रहा है कि भाई आप अवेयर हैं, ठीक है, पाकिस्तान में ये हो गया, पॉलिटिकल अनरेस्ट चल रहा है, क्यों चल रहा है भाई, क्या हो गया ऐसा, ठीक है, कोई एक टर्म आया है उसमें, हो सकता है पूछ ही ले।
पूछ ले तो बाद का इशू है, पहला इशू है कि जानने की इच्छा है कि हुआ क्या है। ठीक, तो सीखने की चाहत, और यूपीएससी आपसे चाहता है कि आप सकारात्मक सोच रखें, सॉल्यूशन मेकर बने, न कि प्रॉब्लम क्रिएटर। बचपन से आप सुनने सुनते आ रहे हैं कि भाई ये ग्लास जो आधी भरी हुई है या आधी खाली है, ये दो लोगों का नजरिया है। एक व्यक्ति का नजरिया है कि भाई ग्लास आधी भरी हुई है, और एक का नजरिया है ग्लास आधी खाली है। तो दोनों नजरियों में क्या फर्क है? ग्लास तो वही है, पानी भी उतना ही है, लेकिन दोनों का देखने का दृष्टिकोण, नजरिया अलग अलग है। तो कोई समस्या में जब आप फंसेंगे तो क्या आप उसके सॉल्यूशन को निकालने की क्षमता रखते हैं या क्षमता पैदा होते नहीं रखते हैं? धीरे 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 आपने इसको डेवलप कर लिया है, या फिर किसी सॉल्यूशन में फंस के आप गिव अप कर देते हैं। यूपीएससी आपका ये परीक्षण भी करती है। ठीक है, व्यक्तित्व के विकास का महत्व क्या है? तीनों चरणों में है, जैसा मैंने बताया, पीटी हो, मेंस हो, इंटरव्यू हो। आत्मविश्वास को बढ़ाता है, जिससे आप खुद पर विश्वास कर पाते हैं, भावनाओं पर नियंत्रण कर पाते हैं। असंतुलन की स्थिति तो तब होती है ना जब भावनाएं अनियंत्रित हों। जैसे वही मैंने कहा कि थोड़ी सी सफलता से आपने जमीन छोड़ दिया, जबकि होना यह चाहिए था कि आप जब सफल हों, जितने बड़े कद के आदमी होते जाएं, आपका पैर उतना ही जमीन में धंसते जाना चाहिए। मतलब क्या है, जितनी सफलता आपको मिल रही है, जितने भी आप कामयाब हो रहे हैं, आपका जमीन से जुड़ाव और गहरा होना चाहिए। आपके पैर में इतना वजन होना चाहिए कि आपके पैर जमीन में और नीचे जाएं, न कि आप जमीन छोड़ दें। ठीक है, तो भावनाओं पर नियंत्रण अगर करेंगे तो ये स्थिति रहेगी। तैयारी के दौरान भावनाओं पर नियंत्रण बहुत जरूरी है। ठीक है, प्रभावशाली संवाद करने में भी ये अहम भूमिका बनाता है, जो आपके इंटरव्यू तक काम करता है। प्रभावशाली संवाद का मतलब सिर्फ ये नहीं हुआ कि बातचीत करके संवाद, कम्युनिकेशन का मतलब हुआ कि जो लिखकर आप कम्युनिकेट कर रहे हैं वो भी। तो मेंस हो या फिर इंटरव्यू हो, प्रभावशाली संवाद कैसे होगा, लिखेंगे कैसे और बोलेंगे कैसे, संवाद का यहां दोनों मतलब निकालिए। कम्युनिकेट कैसे करेंगे और इफेक्टिवली कैसे करेंगे, ये आप अपनी पर्सनालिटी डेवलपमेंट के जरिए कर पाते हैं और बेहतर निर्माण लेने की, निर्णय लेने की क्षमता बढ़ती है।
छात्र जीवन में व्यक्तित्व विकास का क्या महत्व है? आप अपने पर्सनालिटी पर काम करते रहेंगे तो आपके पढ़ने की क्षमता बढ़ेगी। आप जब <clears throat> किसी चीज को पढ़ेंगे ज्यादा एडॉप्ट कर पाएंगे, उसमें ज्यादा रिटेन कर पाएंगे। गहनता से सुनने की आदत आपकी बढ़ेगी। और जब तक आप अच्छे सुनने श्रोता नहीं बनेंगे तब तक आप अच्छे वक्ता नहीं बन सकते, अच्छे लेखक नहीं बन सकते। सुनने की आदत डालिए। जोश और उत्साह बना रहेगा क्योंकि आप हमेशा अपने व्यक्तित्व को लेकर पॉजिटिवली काम कर रहे हैं, तो पॉजिटिव बिहेवियर से जो आत्मविश्वास पैदा होता है या पॉजिटिव काम करने से जो आत्मविश्वास पैदा होता है, वो आप व्यक्तित्व के विकास पर अगर लगे रहेंगे तो उससे ये भी मजबूत होगा। बॉडी लैंग्वेज बहुत अच्छी डेवलप होती है। क्यों? क्योंकि आत्मविश्वास बढ़ेगा तो बॉडी लैंग्वेज पर उसका इम्पैक्ट दिखेगा। आपको ये एहसास होना चाहिए कि मैं अच्छे तरीके से चीज़ों को हैंडल कर पा रहा हूँ। आपका आत्मविश्वास जब बढ़ता है तो आपके बॉडी लैंग्वेज में भी वो रिफ्लेक्ट होता है। ठीक है, जैसे आप किसी को देखते हुए कहते हैं ना कि बड़ा कॉन्फिडेंट आदमी, गजब कॉन्फिडेंस है, कैसे बोलते हैं भाई? उसने अपनी पर्सनालिटी को वैसा ग्रूम किया है ना कि उसको देखते के साथ आपको लग रहा है, बात करते के साथ लग रहा है क्या कॉन्फिडेंस है, गजब कॉन्फिडेंट है। किसी से बात करते हुए ही आपको फील हो रहा है कि यार बड़ा निराश आदमी है, हताश सा है, मतलब बात नहीं है इसमें, वो बड़ा डरा सहमा हुआ सा व्यक्ति है, बड़ा वेग सा आदमी है, अस्पष्ट बात कर रहा है, किसी बात का सही जवाब दिया ही नहीं। ठीक है, जबकि एक व्यक्ति बात करते आपका मन खुश हो गया। एक व्यक्ति जिससे बात करके सकारात्मक ऑरा, पॉजिटिव एनर्जी फैला दिया उसने, और एक व्यक्ति जिससे बात करके अच्छे खासे आदमी का मन नेगेटिव हो जाए, निराशा घर कर जाए। ठीक है, दूसरा, नियमित और अनुशासित बनने के लिए, कंसिस्टेंसी को मेंटेन करने के लिए, डिसिप्लिन को मेंटेन करने के लिए भी व्यक्तित्व का विकास बहुत जरूरी है। नेतृत्व करने की क्षमता बढ़ती है इससे, सामाजिक कौशल बढ़ता है, इन सब चीजों से ये सारे फायदे हैं। क्या करने की जरूरत है, निष्कर्ष क्या है, चलिए आप लोग बताइए। क्या हमें UPSC के लिए पर्सनालिटी को ग्रूम करना चाहिए? फायदे हैं या नुकसान है? जल्दी से बताइए। क्या हमें जरूरत है UPSC की परीक्षा को क्रैक करने के लिए अपने व्यक्तित्व के विकास की?
एक ही व्यक्ति ने कहा है जी सर। चलिए दूसरा आ गया, फायदा है, ठीक है। सहमति है ना? कहीं ऐसा तो नहीं कि लग रहा हो कि क्या ही बोल रहे हैं, बिना व्यक्तित्व के भी हम रैंक वन ले आएंगे। व्यक्तित्व सबके पास है, सब में और जीवन भर। लर्निंग का प्रोसेस जो है वो जीवन भर चलते रहता है। आपसे मैं सीखूंगा, कुछ मुझसे आप सीखेंगे, मैं किसी और से सीखूंगा, परिस्थितियों से सीखूंगा, इंसानों से सीखूंगा, और ये आज थोड़े ही, ये तो ताउम्र चलते रहना है। इसलिए कोई शिक्षक बेसिकली स्टूडेंट है जीवन भर के लिए। कोई भी शिक्षक जीवन भर अगर सीख रहा है, सीखने की प्रोसेस जिस दिन उसने बंद कर दी है, समझिए उसके व्यक्तित्व का विकास खत्म हो गया, यानी उसका विकास खत्म हो गया। ठीक है, तो क्या करने की जरूरत है भाई? व्यक्तित्व का विकास एक सतत प्रक्रिया है, लगातार चलने वाली प्रक्रिया है। इसको एक दिन में, दो महीने में, तीन महीने में आप ग्रूम नहीं कर सकते। एक एक दिन थोड़ा थोड़ा कर सकते हैं, क्योंकि ये अनिश्चित की तरफ जा रहा है ना। मैंने क्या कहा, लर्निंग का प्रोसेस तो चलता रहेगा जीवन भर, हाँ, लेकिन इतना हो जाए कि आप एक अच्छे व्यक्ति बन जाएं, उस प्रोसेस की दिशा में आप डेली डेली बढ़ते जाएंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन ये एक दिन में होने वाली चीज नहीं है। ठीक है, आप इन गुणों का विकास आज से शुरू कर दीजिए। किसी को अब इसी बात से अगर ये कोई कंक्लूजन निकाल ले कि मेरे अंदर तो है ही नहीं, तो ये गड़बड़ हो जाएगा। रेशियो का अंतर है, किसी का व्यक्तित्व में सकारात्मक चीजें ज्यादा हैं, किसी में कम है, तो आज से उस पर काम करना शुरू कर दीजिए। इसका विकास सिर्फ परीक्षा की सोच से ना करें, बल्कि आपके पूरे जीवन को आसान बनाने में ये सहायक साबित होगा। आपका व्यक्तित्व विकसित होगा। आपका व्यक्तित्व अगर निखरेगा तो आपकी पूरे जिंदगी में अच्छे व्यक्ति के तौर पर आप सोच समझ पाएंगे, डिसीजन ले पाएंगे और पूरे जीवन भर इस प्रोसेस से आपको मदद मिलेगी। पढ़ने और सुनने की आदत डालें। ठीक है, तो ये तमाम चीजें हैं जो व्यक्तित्व के बारे में जितना सीमित समय में हम लोग बात कर रहे हैं उसमें आप समझ पाएं। चलिए, आज का ये सेशन आपको कैसा लगा ये बताइएगा ज़रूर, ताकि ऐसे ही कुछ सेशंस मैं और प्लान कर पाऊँ। अगर आप बोलेंगे तभी करेंगे, तो इसके लिए आप एक बार कमेंट में ज़रूर डाल दीजिएगा कि आप क्या चाहते हैं, या कोई विषय आप अगर आप चाहते हैं कि इस विषय पर भी सर एक वीडियो होना चाहिए, तो फिर उस पर भी बना लेंगे, ठीक है।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें study I Q I A S Hindi.